हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing है, ज़रा से भी स्किप नहीं करना है और एंड तक देखना है। ओके दोस्तों, और दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करे हमारी अपकमिंग वीडियो की, हमको मोटिवेशन मिला करे और अच्छी वीडियोस बनाने की। इनकेस वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, comment कीजिएगा। ओके दोस्तों, तो क्या है आज की वीडियो में ऐसा खास, तो एंड तक देखना है। आज की वीडियो में एक कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ दोस्तों जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आप यूज़ नहीं करते हैं और बहुत टाइम से गूगल क्रोम ने अपने अंदर छुपा रखा है। ओके दोस्तों, क्या है वो सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको गूगल क्रोम खोलना पड़ेगा। ओके दोस्तों, जैसे ही आप खोलेंगे आप एक काम कीजिएगा, एक वेबसाइट खोल लीजिए, जैसे कि मैंने वर्ल्डोमीटर खोल रखी है। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जाके आपको शेयर पे क्लिक करना है। शेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ आइकन आ रहे हैं, कॉपी लिंक, जो कि जनरली हर कोई प्रोवाइड कराता है एवरी ब्राउज़र। यहाँ पे एक और सेटिंग है जिसके बगल में send to your device. Okay दोस्तों, क्या है ये दोस्तों, इन केस आपकी ये आईडी, गूगल की आईडी, जीमेल की आईडी किसी और डिवाइस में खुली है तो आप ये पर्टिकुलर चीज़ अपने डिवाइस में भेज सकते हैं। ओके दोस्तों, लेकिन कैसे, ये आइकन हर जगह तो नहीं आता, हर किसी के गूगल क्रोम पे नहीं आता, मेरे में आ रहा है। क्यों आ रहा है ये बाद में डिस्क्राइब किया जाएगा। <coughs> दूसरी चीज़ है क्यूआर कोड। क्या है ये क्यूआर कोड, कैसे आया यहाँ पे ये क्यूआर कोड, वो भी मैं बताता हूँ दोस्तों। क्यूआर कोड यहाँ पे सबसे पहले वो बताऊंगा कैसे आएगा, लेकिन इस पर क्लिक कर लेते हैं और जानते हैं। क्यूआर कोड पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये चीज़ आप डाउनलोड करके अपने दोस्त को भेज सकते हैं। ओके दोस्तों, भेज सकते हैं और वो आप अपनी डिवाइस से उसे स्कैन करके आपकी पर्टिकुलर चीज़, पर्टिकुलर वेबसाइट, यानी कि ये वर्ल्डोमीटर वाली वेबसाइट को शेयर करके आप उसके साथ वो चेक कर सकता है। कुछ भी अगर आपको वेबसाइट शेयर करनी है तो आप इस तरीके से शेयर कर सकते हैं। इन केस आपको अपने आपके दोस्त की भेजी हुई चीज़ स्कैन करनी है तो स्कैन का ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल है, बगल में ही देख सकते हैं, शेयर के बगल में स्कैन का ऑप्शन है। ओके दोस्तों, ये बात होती है यहाँ पे ख़त्म, इसको कर देते हैं क्रॉस। ओके दोस्तों, अब बात करते हैं ये सारी सेटिंग्स यहाँ पे आई कैसे। हर किसी के गूगल क्रोम पे नहीं होता ये, लेकिन मैं बताता हूँ ये कैसे आई। दोस्तों इसके लिए आपको एक जगह जाना होगा जो कि गूगल क्रोम का ही एक स्पेसिफिक एनवायरनमेंट है। ओके दोस्तों, जिसमें बोलेंगे Chrome, C H R O M E colon. Okay दोस्तों, कॉलन के बाद डबल स्लैश। ओके दोस्तों, अब इस पे लिखना है flags, F L A G S. Okay दोस्तों, इनका खुद की एक लिंक बोल सकते हैं या फिर इनका एनवायरनमेंट बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। यहाँ पे आप बहुत सारी ऐसी सेटिंग्स देख सकते हैं जो आपको नहीं पता होंगी। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे आने के बाद जैसे ही आप आएंगे सबसे ऊपर ही आपको कुछ चीज़ें दिख जाएंगी। ओके दोस्तों, हालांकि अगर नहीं दिखती तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है Q R code. Q R code इसी सेटिंग की मदद से आता है। यहाँ पे आपकी सेटिंग में ये डिफ़ॉल्ट होगा। डिफ़ॉल्ट से कहने का मतलब है ये आपके में एक्सेसिबल नहीं है, इनेबल कर देंगे एक्सेसिबल हो जाएगा। ओके दोस्तों, डिफ़ॉल्ट में होता है, डिफ़ॉल्ट सेटिंग जो प्रोवाइड कराती है क्रोम वैसा रहेगा। ओके दोस्तों, अब बात करते हैं शेयरिंग हब की। शेयरिंग हब भी आपको ऑन कर लेना है, ये भी डिफ़ॉल्ट रहेगा आपके में। जैसे ही आप ऑन कर देंगे तो ये share to the device and Q R code आपके में ऑन हो जाएगा और आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ पर्टिकुलर कोई वेबसाइट भेजने के लिए कुछ भी जो चीज़ आपको साइट भेजनी है तो आप उसके साथ शेयर कर सकते हैं। ओके दोस्तों, है amazing, तो आप इस तरीके से उसे यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है समझ में आया होगा किस तरीके से क्रोम की इस सेटिंग से आप काफ़ी कुछ एडवांटेज उठा सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। ओके दोस्तों, और काफ़ी कुछ नया है इस वीडियो में, लिंक आपको ओके दोस्तों इस तरीके से आप इजीली लिंक शेयर करते थे, अब आप कर सकते हैं पूरी वेबसाइट शेयर। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना कतई ना भूलें दोस्तों। तो मैं आपको मिलूंगा बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में ऐसी amazing टिप्स, ट्रिक्स, नई नई वीडियोस, ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।